का स्वागत है। पाकिस्तान के नए सेना प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा ने आखिर क्या कहा, देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में।
उन्होंने कहा, प्रयास और समय के साथ सुदूर इलाकों में आतंकवादियों और शहरी केंद्रों में उनके आकाओं की साठगांठ को तोड़ा जाएगा। सेना प्रमुख ने आतंकवाद रोधी अभियानों की समीक्षा की और कहा कि निश्चित रूप से लक्ष्य खुफिया सूचना पर आधारित संघर्ष अभियानों पर बना रहेगा। जनरल बाजवा पेशावर में कोर मुख्यालय के दौरा कर रहे थे, जहां उन्होंने पाकिस्तान के काबियाली क्षेत्रों और अशांत पख्तूनख्वा सूबे में अभियानों के बारे में संक्षेप में सूचित किया गया।
चीन ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वो आतंकवाद के साथ है, चाहे वो एनएसजी हो या फिर मसूद अजहर, चीन अपना रुख नहीं बदलेगा।
चीन ने भारत की दो सबसे बड़ी आपत्तियों को खारिज कर दिया है। चीन विदेश मंत्रालय ने दो टूक कहा कि वो आगे भी मसूद अजहर को बचाता रहेगा। इसी तरह उसने एनएसजी में भारत की एंट्री के विरोध को भी सही ठहराया। इससे पहले भारत चीन थिंक टैंक फोरम को संबोधित करते हुए विदेश सचिव एस जयशंकर ने चीन को एनएसजी के मुद्दे पर राजनीति से बचाने की नसीहत दी थी। इसके बाद चीन की ओर से कहा गया कि न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप और मसूद अजहर को लेकर चीन हमारे रुख में कोई बदलाव नहीं आया है। चीन के रुख से साफ है कि आने वाले दिनों में भी तमाम सबूतों के बावजूद मसूद अजहर पर शिकंजा नहीं कस पाएगा।
वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मादुरो ने आखिर अपनी भाषण में क्या कहा, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में।
राष्ट्रपति ने रविवार को अपने TV show contact with Maduro में कहा, अपने संवैधानिक अधिकारों का इस्तेमाल करते हुए मैंने अगले 72 घंटों में 100 के बैंक नोट को चलन से बाहर करने की घोषणा करता हूं। राष्ट्रपति ने कहा कि माफियों से निपटने के लिए उन्होंने यह कदम उठाया है। उन्होंने माफियों पर ऐसे नोटों की जमाखोरी करने का आरोप लगाया। आर्थिक संकट से जूझ रहे और दुनिया से सबसे ऊंची मुद्रास्फीति वाले देश वेनेजुएला ने मौजूदा समय में चलन में मौजूद बैंक नोटों के स्थान पर उसने 200 गुना अधिक मूल्य के नए बैंक नोट और सिक्के जारी करने की तैयारी की है।
नवनियुक्त महासचिव एंटोनियो गुतेरस ने सोमवार को संयुक्त राष्ट्र महासचिव के पद की शपथ ली।
नए संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुतेरस ने वैश्विक संकटों से निपटने के लिए 71 वर्षीय एवं वैश्विक निकाय की क्षमता सुधारने एवं लचीला बनाने का निश्चय किया। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष जॉन विलियम एस द्वारा महासचिव पद की शपथ दिलाए जाने के बाद गुतेरस ने 193 सदस्यों को संबोधित किया और कहा कि इस वैश्विक निकाय को विकेंद्रीकरण एवं अपनी नौकरशाही को लचीला बनाने के लिए काम करना चाहिए।
मिस्र की राजधानी काहिरा में कॉप्टिक ईसाइयों की चर्च को निशाना बनाकर धमाका किया गया, जिसमें 25 लोगों की मौत हो गई और 35 घायल हो गए।
इस धमाके में कम से कम 25 लोग मारे गए हैं, जबकि 35 से ज़्यादा लोग के जख्मी होने की खबर है। मिस्र में हाल के दिन अल्पसंख्यक ईसाइयों पर यह सबसे भयानक हमला है। गौरतलब है कि मोहम्मद मोर्सी को कुर्सी से हटाए जाने के बाद मिस्र में IS के हमले में तेजी आई है। 2013 में मोर्सी को मिस्र के राष्ट्रपति पद से हटा दिया गया था। उसके समर्थक ने इसके लिए मिस्र में रह रहे अल्पसंख्यक ईसाइयों को जिम्मेदार ठहराया था।
तो फिलहाल के लिए देश विदेश में बस इतना ही और तमाम बाकी खबरों के लिए देखते रहिए समाचार टाइम 24।